नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 19 अगस्त 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे, तीनों के तीनों हिंदू के। पहला आर्टिकल चाइना के न्यूक्लियर आर्सेनल के एक्सपेंड होने से संबंधित, दूसरा आर्टिकल एक्सपोर्ट को प्रमोट करने से संबंधित, तीसरा आर्टिकल किस टाइप की पुलिस हमें चाहिए इससे संबंधित, ये भी अच्छा आर्टिकल है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल चाइना के न्यूक्लियर आर्सेनल के एक्सपेंड होने से संबंधित हैं। आप GS पेपर 3 के इस टॉपिक से और GS पेपर 2 में भी इस आर्टिकल के कुछ कुछ पॉइंट्स का आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है हर्ष वी पंत और कार्तिक बोमाकांति के द्वारा। वैसे देखो, The Hindu ना नामी गिरामी लोगों के आर्टिकल छापता है, तो हो, हो सकता है कि आर्टिकल लिखा इन्होंने हो, इनके नाम पे छाप ना रहा हो हिंदू, तो ये इनके पास गए हर्ष वी पंत, इनके तो आर्टिकल आते रहते हैं ना कि आपका नाम भी जोड़ देते हैं और फिर हिंदू में छपवा लेते हैं, ऐसा कुछ हुआ होगा, है ना। खैर, Introduction में कहा जाता है, अभी देखो इनफ एविडेंस मौजूद है कि चाइना जो है अपने न्यूक्लियर आर्सेनल के साइज को इंक्रीज करता जा रहा है। न्यूक्लियर आर्सेनल में देखो सब कुछ आ जाता है, न्यूक्लियर वेपन्स, न्यूक्लियर वेपन्स को लॉन्च करने की फैसिलिटी, न्यूक्लियर वेपन से संबंधित इक्विपमेंट्स, सब कुछ आ जाता है न्यूक्लियर आर्सेनल में। तो चाइना ना अब ज़्यादा ज़्यादा मिसाइल सिलोज को लॉन्च कर रहा है। मिसाइल सिलोज का मतलब होता है मिसाइल को लॉन्च करने की फैसिलिटी। लेकिन देखो जो डिटेल्स निकल के आ रही है ना, वो काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूटेड है। भाई चाइना कितने मिसाइल सिलोज की फैसिलिटी इस्टेब्लिश कर रहा है, कहाँ कहाँ पर। कुछ ऐसी रिपोर्ट्स निकल के आई कि चाइना अपने जिंगजियांग रीजन में, जो कि वेस्टर्न चाइना में आता है, ये देखो ये चाइना है और वेस्टर्न चाइना में आता है जिंगजियांग रीजन, जहाँ पे इंस्टेबिलिटी भी रहती है, जहाँ पे थोड़ी इंसर्जेंसी है, उइगर मुस्लिम्स पर यहाँ पर अत्याचार होता है। यहाँ पर चाइना के पास 110 सिलोज हैं, मतलब अभी ऐसी खबर निकल के आई। और कुछ समय पहले ये खबर निकल के आई थी कि चाइना में जो एरिड, जैसे हमारे राजस्थान में इलाका है ना, वैसे ही चाइना में गांसू प्रोविंस में यूमिन इलाका है, यहाँ पर चाइना के पास 120 मिसाइल सिलोज हैं। ये चाइना का मैप है और ये है गांसू प्रोविंस, यहाँ पे चाइना के पास 120 सिलोज हैं। अब देखो क्वेश्चन ये उठता है कि चाइना अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को एक्सपेंड क्यों कर रहा है। इसका सीधा सीधा आंसर ये है, चाइना पैरिटी चाहता है यूएसए के साथ। यूएसए के पास देखो 3800 वार हेड्स हैं, लेकिन चाइना के पास इतने वार हेड्स नहीं हैं। चाइना को लगता है कल के कल को देखो यूएसए के साथ लड़ाई हो गई, यूएसए ने हमारे ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स का अटैक कर दिया, तो हमारे पास कम से कम इतने न्यूक्लियर वेपन्स होने चाहिए जो यूएसए के हमले से ख़त्म ना हो जाएं।
चाइना को ये लगता है पहला स्ट्राइक यूएसए ने किया भी तो रिटालिएशन करने के लिए हमारे पास न्यूक्लियर वेपन्स का बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि यूएसए पहले ही वार में हमारे सारे न्यूक्लियर वेपन्स ख़त्म कर दे और हमारे पास कुछ ना बचे। इसीलिए चाइना अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को एक्सपेंड कर रहा है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो इससे फर्क नहीं पड़ता कि चाइना क्यों अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को एक्सपेंड कर रहा है, फर्क इस बात से पड़ता है किस रेट से कर रहा है और कितना ज़्यादा न्यूक्लियर आर्सेनल को एक्सपेंड कर रहा है। क्वेश्चन ये उठता है, क्या चाइना सैकड़ों नए वार हेड्स डेवलप करके रखेगा या फिर हजारों न्यूक्लियर वार हेड्स डेवलप करेगा? अभी चाइना के पास स्ट्रेंथ कितनी है न्यूक्लियर वार हेड्स की? देखो बिल्कुल एविडेंस तो नहीं है, लेकिन फिर भी Stockholm International Peace Research Institute और फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट के अनुसार अभी चाइना के पास 250 से लेकर 350 के बीच में न्यूक्लियर वार हेड्स हैं। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स ये भी बोलते हैं, अभी जो ये अलग-अलग खबरें आ रही हैं ना कि चाइना जिंगजियांग में मिसाइल सिलोस डेवलप कर रहा है, यानी मिसाइल लॉन्च करने की फैसिलिटी, और गुमान प्रोविंस, गंसू प्रोविंस में भी कर रहा है, ये रिपोर्ट्स मिसलीडिंग हो सकती हैं और ये भी हो सकता है कि चाइना ने जानबूझ के ये रिपोर्ट्स मार्केट में रिलीज की हों, लीक की हों। अब क्वेश्चन उठता है ऐसा क्यों? मतलब चाइना अपनी जो ये रिपोर्ट्स है वो क्यों लीक करना चाहेगा? अपनी न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च करने की फैसिलिटी के बारे में क्यों कोई देश बताएगा? एक्चुअल में देखो ये खबरें झूठी भी हो सकती हैं कि यहाँ पे मिसाइल लॉन्च करने की कोई फैसिलिटी हो ही ना, लेकिन चाइना ने जानबूझ के झूठ बोल दिया। ऐसा क्यों? देखो अगर पूरा वर्ल्ड मान लेगा कि यहाँ पे जिंगजियांग रीजन में या फिर गंसू प्रोविंस में चाइना की मिसाइल लॉन्च करने की फैसिलिटी है, तो कल को यूएसए और चाइना के बीच लड़ाई होती है तो यूएसए यहाँ पे अपनी न्यूक्लियर मिसाइल्स यूज कर सकता है और यहाँ पे होंगे ही नहीं, यहाँ पे चाइना का कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी यूएसए ने ये सोच के कि यहाँ पे फैसिलिटी है न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च करने की, तो यूएसए ने यहाँ पे न्यूक्लियर मिसाइल्स लॉन्च कर दी, तो फिर ये तो चाइना, यूएसए की तो न्यूक्लियर मिसाइल्स वेस्ट हो जाएंगी ना। यही चाइना चाहता है कि झूठी इंफॉर्मेशन यूएसए के पास हो ताकि यूएसए कल को मिसाइल लॉन्च करे यहां पर तो उसकी मिसाइल्स वेस्ट हो जाएं। इसलिए चाइना जानबूझ के झूठी इंफॉर्मेशन लीक कर रहा है, ऐसा भी कुछ एक्सपर्ट्स दावा करते हैं। अगर देखो वैसे मिसाइल्स की बात करें ना, तो चाइना के पास जो न्यूक्लियर टिप्ड बैलिस्टिक मिसाइल्स है ना, वो ठीक ठाक है क्वालिटी में, और क्वांटिटी भी चाइना के पास अच्छी खासी है, चाहे वो लैंड बेस्ड मिसाइल हो या फिर सी बेस्ड मिसाइल हो। चाइना के पास इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स कैपेबिलिटी है जिसे डी एफ फोर्टी वन का नाम दिया गया है, और इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स भी हैं जिनको नाम दिया गया है डी एफ ट्वेंटी सिक्स। अभी देखो सोलह जो डी एफ ट्वेंटी सिक्स मिसाइल के लॉन्चर हैं वो डिप्लॉय किए गए हैं जिंगजियांग रीजन में, जो इंडिया चाइना बॉर्डर के नज़दीक है। फिर से देखिए इसे, ये इंडिया चाइना बॉर्डर के नज़दीक है ना जिंगजियांग रीजन, तो यहाँ पे सोलह लॉन्चर डिप्लॉय किए गए हैं डी एफ ट्वेंटी सिक्स मिसाइल के।
क्वेश्चन ये उठता है कि चाइना ने इंडिया के बॉर्डर के इतना नज़दीक ये जो लॉन्चर डिप्लॉय किए हैं, क्या इससे इंडिया को डरने की आवश्यकता है? देखो, वैसे तो इंडिया के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, बेशक चाइना से कम हो, लेकिन इंडिया के पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, और इसलिए ऐसा तो है नहीं कि चाइना इंडिया के ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स लॉन्च कर देगा, फर्स्ट स्ट्राइक करेगा। और चाइना की वैसे नो फर्स्ट स्ट्राइक वाली पॉलिसी भी है, मतलब कितना वो इसे यूज इंप्लीमेंट करेगा वो बात अलग है, धोखा भी दे सकता है, लेकिन वर्ल्ड को दिखाने के लिए कम से कम चाइना की नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी है। लेकिन इंडिया पर प्रेशर क्रिएट करने के लिए जरूर चाइना ने ये इंडिया के बॉर्डर के नज़दीक लॉन्चर्स डिप्लॉय किए हैं, ताकि बॉर्डर पर जो टेंशन्स है ना, उस संदर्भ में जब नेगोशिएशन हो तो इंडिया पर प्रेशर डाला जा सके। कुछ पॉइंट्स जैसा आपको पता है अभी भी उन पॉइंट्स पर, जैसे डेप्सांग प्लेन्स हैं, उन पॉइंट्स पर अभी भी चाइना की जो फोर्सेज हैं ना वापस पीछे नहीं गई हैं। यानी पिछले साल अप्रैल से पहले की जो सिचुएशन थी वो सिचुएशन आज भी वापस नहीं आई है, चाइना की ट्रूप्स थोड़ी आगे हैं। वर्ल्ड के दूसरे देशों को जरूर चिंतित होना चाहिए चाइना के बढ़ते न्यूक्लियर आर्सेनल को लेके। क्यों? क्योंकि देखो, कोल्ड वार के दौरान यूएसए और यूएसएसआर के बीच जो न्यूक्लियर वेपन्स की रेस स्टार्ट हो गई ना, कंपटीशन स्टार्ट हो गया था कि इसके पास ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स होंगे, वही न्यूक्लियर वेपन्स की रेस फिर से स्टार्ट हो सकती है। इससे तो वर्ल्ड जो है वो और ज़्यादा इंस्टेबल होगा, क्योंकि एक तरफ एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि भैया जितने जो यूएसए के पास, बाकी देशों के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको एलिमिनेट कर दो और डी न्यूक्लियराइजेशन होना चाहिए पूरे वर्ल्ड का, और दूसरी तरफ चाइना अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को इंक्रीज कर रहा है। तो खतरा तो है ना। बेशक सिर्फ यूएसए के द्वारा जापान के ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स का एक बार इस्तेमाल किया गया हो, मतलब दो बम करे गए थे, लेकिन जब तक न्यूक्लियर वेपन्स अर्थ पर रहेंगे खतरा तो हमेशा बरकरार रहेगा ना कि गलती से भी इनको ना यूज कर लिया जाए। आपको याद होगा यूएसएसआर की एक सबमरीन का कॉन्टैक्ट खत्म हो गया था बेस कमांड के साथ। उन्होंने काफी कोशिश की, उनको लगा कि न्यूक्लियर अटैक हो गया है यूएसएसआर के ऊपर, तो उन्होंने प्लानिंग कर ली थी कि हम भी यूएसए के ऊपर न्यूक्लियर मिसाइल्स छोड़ेंगे। अंत में देखो एक जनरल थे, उन्होंने मना कर दिया था कि नहीं नहीं, हम पहले वेरीफाई करेंगे, हम ऐसे न्यूक्लियर मिसाइल नहीं छोड़ सकते यूएसए के ऊपर। बाद में उनकी काफ़ी तारीफ भी हुई थी कि उस जनरल ने मतलब वर्ल्ड को तबाह होने से बचा लिया, क्योंकि यूएसए के ऊपर वो सबमरीन न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च कर देती तो यूएसए भी बाद में रिटालिएट करता, लड़ाई हो जाती ज़बरदस्त। तो एक्सीडेंटल यूज़ का खतरा भी हमेशा बना रहता है जब तक न्यूक्लियर वेपन्स रहेंगे। और देखो यूएसएसआर और यूएसए के बीच तो न्यूक्लियर वेपन्स को कम करने के लिए ट्रीटीज भी थी ना। वो बात अलग है कि ट्रंप जब आए कुछ ट्रीटीज़ को ख़त्म कर दिया, लेकिन स्टार्ट जैसी ट्रीटीज़ थी कि न्यूक्लियर वेपन्स को हम लिमिट करेंगे, बट चाइना तो किसी के साथ में ना तो यूएसए के साथ में ना ही यूएसएसआर के साथ में इसी प्रकार की कोई भी ट्रीटी साइन करना चाहता, ये भी दिक्कत की बात है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करने से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
देखो, पहले एक स्कीम हुआ करती थी एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए, merchandise export incentive scheme. Exporters को इंसेंटिव दिया जाता था इस स्कीम में, लेकिन डब्ल्यूटीओ डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी के पास इंडिया की ये स्कीम पहुंची और डब्ल्यूटीओ ने कहा कि डब्ल्यूटीओ के जो ट्रेड नॉर्म्स हैं उनको फुलफिल नहीं करती है ये स्कीम, तो सरकार ने इस स्कीम को ख़त्म कर दिया, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट इंसेंटिव स्कीम। तो इसके बाद एक्सपोर्टर्स को इंसेंटिव देने के लिए सरकार एक नई स्कीम लेके आई जिसका नाम है remission of duties and taxes on exported products. ये स्कीम देखो इफेक्टिव है इस साल के 1 जनवरी से, बट दिक्कत ये है सरकार अपनी थोड़ी ढीली है। सरकार ये स्कीम तो ले आई, लेकिन पिछले 8 महीनों से सरकार ने ये नहीं बताया कि भैया कौन से गुड पे आप एक्सपोर्ट करने पर कितने टैक्स की छूट दोगे। समझ गए? वैसे स्कीम 1 जनवरी से लागू हो गई, लेकिन सरकार ने ये तो बताया नहीं कि हम पेन एक्सपोर्ट करेंगे तो कितने टैक्स में कितनी छूट मिलेगी, स्टील एक्सपोर्ट करेंगे तो टैक्स में कितनी छूट मिलेगी। सीधे शब्दों में ये स्कीम ले तो आई सरकार, लेकिन इस स्कीम के अंतर्गत निटी ग्रिटीज को सरकार ने बताया ही नहीं। 8 महीने लगा दिए, अब जाके सरकार ने बताया है कौन से गुड्स पे हम टैक्स में कितनी छूट देंगे। तो मेनली देखो, इंडिया जितना एक्सपोर्ट करता है ना, उसके 65% वैल्यू के गुड्स पर टैक्स की छूट मिलेगी। किसी गुड पर ज़्यादा है, किसी गुड पर कम है टैक्स की छूट। स्टील, फार्मास्यूटिकल्स, केमिकल्स, इनको तो इस स्कीम से एक्सक्लूड कर दिया गया है, इनको एक्सपोर्ट करने पर कोई छूट नहीं मिलेगी टैक्स पर। छूट मिलेगी कितनी? 0.5% से लेके 4.3% के बीच में, यानी किसी गुड पर 0.5% होगा, किसी गुड पर 4.3% होगा और किसी गुड पर दोनों के बीच में होगा। मतलब ये रेंज है, इस रेंज के बीच में अलग अलग प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करने पर छूट मिलेगी। लेकिन कुछ कंसर्न्स भी हैं, जैसे देखो कुछ एक्सपोर्टर हैं, उनका कहता है हमने ज़्यादा एक्सपेक्ट किया था कि ज़्यादा टैक्स में छूट मिलेगी, लेकिन छूट मिली है कम। कुछ कंपनीज ऐसे भी हैं जो बोलती हैं कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हमा, हमारा जो माल है उसको एक्सपोर्ट करने पर छूट मिलेगी, लेकिन आपने हमारे माल को तो एक्सक्लूड कर दिया इस स्कीम के लाभ से। तो कुछ तो देखो कंसर्न्स हैं, धीरे धीरे वो वैक्यूम जो है वो फिल होगा और हो सकता है सरकार को कुछ ऑटो ट्यूनिंग करनी पड़े, यानी स्कीम में बदलाव लाना पड़े, लेकिन कम से कम इतने महीने बाद सरकार ये स्कीम के सरकार ने रूल्स तो ड्रा किए। इतने महीनों से जो एक्सपोर्टर्स हैं उनको छूट नहीं मिल पा रही थी, उनको एक्स्ट्रा कैपिटल की आवश्यकता पड़ रही थी, वो सब अब खत्म होगा। वैसे देखो प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो इस साल एक्सपोर्ट को 400 बिलियन डॉलर्स तक ले जाना चाहते हैं, तो उस मामले में ये जो स्कीम है ये लाभदायक साबित होगी और ज़्यादा एक्सपोर्टर्स मोटिवेट होंगे एक्सपोर्ट करने के लिए। अभी आवश्यकता ये है कि एक नई फॉरेन ट्रेड पॉलिसी लाई जाए और जो कि वैसे सितंबर तक आ भी जाएगी। इसके अलावा देखो सितंबर तक नई फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के अलावा दो छोटी छोटी एक्सपोर्ट रिलेटेड स्कीम्स भी आएंगी और पिछले दो साल के एक्सपोर्टर्स को जो ड्यूज पे करने हैं वो भी सरकार के द्वारा पे कर दिए जाएंगे। मतलब दो साल में एक्सपोर्टर्स ने जिन स्कीम्स का लाभ उठाया है उनको अभी तक उनका ड्यू नहीं मिला है, सरकार ने उनको रिफंड नहीं किया है, तो सरकार उनको सितंबर तक उनका रिफंड वापस कर देगी। तो आर्टिकल में कहा जाता है एक्सपोर्ट प्रमोट करने के लिए ये जो अभी सरकार अर्जेंसी शो कर रही है ना, ये पूरे साल मेंटेन रहनी चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ कई महीनों बाद आप जागो और फिर सो जाओ। अभी देखो आरसीईपी का हिस्सा तो इंडिया नहीं बना, लेकिन अभी इंडिया कुछ देशों के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर सकता है, नेगोशिएशन चल रही है, जैसे Australia, UK, EU, USA. Global economy जो है वो अब रिवाइव करने वाली है क्योंकि वैक्सीनेशन काफ़ी तेज़ गति से चल रहा है। तो कोविड नाइन्टीन के कारण जो लॉकडाउन्स लगे वो सब कुछ हुआ, सेकेंड वेव इंडिया में आ गई, रिकवरी कर रही थी Economy, उन सब चीज़ों से अब इंडिया ऊपर उठेगा क्योंकि बाकी देशों में भी सिचुएशन इंप्रूव हो रही है, तो एक्सपोर्ट भी हमारा इंप्रूव होगा, इससे देश की इकोनॉमिक सिचुएशन इंप्रूव होगी। बट देखो सिर्फ एक्सपोर्ट से काम नहीं चलने वाला है, सरकार को पब्लिक कैपिटल भी स्पेंड करना होगा, यानी अपनी तरफ से एक्सपेंडिचर इंक्रीज करना होगा ताकि डिमांड क्रिएट हो। सरकार जब खर्चा करती है ना ज़्यादा, जैसे मान लो इंफ्रास्ट्रक्चर पर सरकार ने खर्चा किया तो ज़्यादा काम मिला, स्टील किसी ने बेचा, वर्कर्स ने काम किया, इतने सारे लोगों को रोजगार मिला, तो उनको अपने अपना पैसा मिला, इनकम मिली, सैलरी मिली, तो फिर वो मार्केट में जाएंगे खर्चा करने के लिए, तो डिमांड क्रिएट होगी। तो पब्लिक कैपिटल स्पेंडिंग और एक्सपोर्ट दोनों जो है वो ग्रोथ इंजन्स हैं। सिर्फ एक्सपोर्ट को प्रमोट करने से इकोनॉमिक सिचुएशन इंप्रूव नहीं होगी, पब्लिक कैपिटल स्पेंडिंग जो है सरकार को वो भी इंक्रीज करनी होगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया एक्सपोर्ट को प्रमोट करने से संबंधित। इसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो पुलिस से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। रंजीता शर्मा जो आईपीएस प्रोबेशनर है हरियाणा से, अपनी कम्युनिटी के मेंबर हैं, आपको याद होगा। इनकी ट्रेनिंग अब समाप्त हो गई और इनका जो बैच था 2019 का, इनके बैच में इनको रंजीता शर्मा को सम्मान मिला पासिंग आउट परेड को कमांड करने का, नेशनल पुलिस एकेडमी जो कि हैदराबाद में है। रंजीता शर्मा ने दो अवार्ड्स जीते, एक तो देखो बेस्ट ऑलराउंड आईपीएस प्रोबेशनर और दूसरा sword of honour for the best outdoor probationer. और देखो इंटरेस्टिंगली पिछले साल भी जो बेस्ट प्रोबेशनर का अवार्ड था वो आईपीएस को, महिला आईपीएस को मिला था, किरण श्रुति। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है देखो जिस प्रोबेशनर का चुनाव किया जाता है ना पासिंग आउट परेड को कमांड करने के लिए, उसकी दोनों तरह की परफॉर्मेंस देखी जाती है, आउटडोर परफॉर्मेंस भी और क्लासरूम परफॉर्मेंस भी। क्योंकि अगर सिर्फ कोई किताबी कीड़ा है तो भी सही नहीं है, और सिर्फ एक बेस्ट एथलीट है, नॉलेज कम है तो भी सही नहीं है। इसलिए जिसकी ऑलराउंडर परफॉर्मेंस होती है ना, जिस ट्रेनिंग की, जिस प्रोबेशनर की, उसका चुनाव किया जाता है पासिंग आउट परेड को कमांड करने के लिए।
और बेस्ट प्रोबेशनर अवार्ड जो है वो रिकॉग्नाइज करता है अच्छा कंडक्ट, एम्पैथी और क्विक रिफ्लेक्स मतलब क्विक रिस्पॉन्स। ये वो आइडियल क्वालिटीज़ हैं जो किसी भी पुलिस ऑफिसर में होनी चाहिए खतरनाक सिचुएशन में इंटरवीन करने के लिए और गरीब से गरीब लोगों को बचाने के लिए जिनको हरास किया जाता है एंटी सोशल एलिमेंट्स के द्वारा। अच्छी बात देखो ये है, आज के जो आईपीएस ऑफिसर्स हैं वो टेक सेवी हैं, वो टेक्नोलॉजी का यूज़ जानते हैं। ये हमारे देश में फ्यूचर में लॉ इन्फोर्समेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इवन लोअर लेवल पे जो पुलिस ऑफिसर्स हैं वो भी टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं क्राइम्स को सोल्व करने के लिए और पब्लिक असेंबलीज को रेगुलेट करने के लिए। ये अच्छी बात है। अगर देखो आईपीएस ऑफिसर्स की बात करें ना, हमारा देश उन चुनिंदा देशों में से एक है जहां पर यंग आईपीएस ऑफिसर्स को बड़ी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है डिस्ट्रिक्ट में काम करने के लिए, जबकि दूसरे देशों में सीनियर ऑफिसर्स को जिम्मेदारी दी जाती है डिस्ट्रिक्ट को संभालने के लिए। तो हमारे देश में ना आईपीएस ऑफिसर्स पर ट्रस्ट किया जाता है। यंग आईपीएस ऑफिसर्स की हम बात कर रहे हैं जिनकी ट्रेनिंग अभी अभी समाप्त हुई है, जिनका बहुत लोगों का मतलब ज़्यादातर ऑफिसर्स का तो प्रायर एक्सपीरियंस नहीं होता। हाँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका जॉब एक्सपीरियंस होता है किसी प्राइवेट कंपनी में या फिर इवन सरकार में, लेकिन ज़्यादातर ऑफिसर्स ऐसे होते हैं जिनका प्रायर एक्सपीरियंस नहीं होता, वो पहली बार जॉब कर रहा है या फिर कर रही है। आप सोच के देखिए, आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे अभी जो यूनिवर्सिटी से, कॉलेज से अभी अभी पास आउट हुए हैं और पहले अटेम्प्ट में ही भगवान करे आपका क्लियर हो जाए तो कितना अच्छा होगा, कितने यंग एज में आपका सिलेक्शन हो गया। तो ऐसे लोगों पर सरकार भरोसा करती है और ट्रेनिंग मिलने के बाद तीन चार सालों के बाद आप एसपी बन जाते हो डिस्ट्रिक्ट के। कुछ स्टेट्स में ज़्यादा समय लगता है, पाँच छः भी लग जाते हैं, कुछ में सात आठ भी लग जाते हैं। अलग अलग स्टेट में सिचुएशन अलग अलग है कि सिलेक्शन के कितने साल बाद आप एसपी बन जाते हो। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि भरोसा करती है सरकार, तभी इतनी बड़ी जिम्मेदारी देती है। लेकिन देखो, अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे जो आईपीएस ऑफिसर्स हैं वो अपनी इंटीग्रिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। तो सोच के देखिए, इवन सीनियर लेवल के जो ऑफिसर्स हैं ऐसा करते हैं तो जूनियर लेवल ऑफिसर्स पर क्या इंप्रेशन पड़ता है। जैसे मुंबई के जो फॉर्मर पुलिस कमिश्नर हैं परमबीर सिंह, उन पर एक्सटोर्शन के आरोप लगे हैं। तमिलनाडु में एक आईपीएस ऑफिसर हैं, उनको कोर्ट में चार्जशीट सर्व की गई है। एक केस था उनके ऊपर महिला ऑफिसर को हरास करने का। जब ऐसे ऐसे आरोप लगेंगे सीनियर पुलिस ऑफिसर्स पर तो ये काफ़ी ज़्यादा डिस्ग्रेसफुल है। जब हम ये सब देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ये जो नेशनल पुलिस एकेडमी है हैदराबाद में, इस एकेडमी का बहुत बड़ा रोल है करेक्टर बिल्ड करने का, लेकिन करेक्टर बिल्ड करने में ये एकेडमी सफल नहीं हो पाती। देखो, एक बात वैसे बोलूं, बहुत कड़वी बात है, बहुत ज़्यादा कड़वी बात है।
ज़्यादातर ऑफिसर्स करप्ट हो जाते हैं एक बार सर्विस को ज्वाइन करने के बाद। बहुत ही कम ऑफिसर्स बिल्कुल ईमानदार रह पाते हैं। आप जब सिस्टम में एंटर करोगे तब आपको पता लगेगा, और मुझे तो पूरी पूरी उम्मीद है कि, उम्मीद ही नहीं, पूरा पूरा जो विश्वास है कि OnlyIAS कम्युनिटी से जो भी ऑफिसर्स बनेंगे वो अपने करेक्टर को अपहोल्ड कर पाएंगे, बेशक उन्हें लाइफ में कितनी ही सक्सेस मिले, क्योंकि वो सारे ग्राउंड से जुड़े हुए हैं। तो उसके बाद आर्टिकल में ये कहा जाता है सिटीजन्स को क्या चाहिए? सिटीजन्स को चाहिए फ्रेंडली पुलिस फोर्स, जो अमीर गरीब सभी धर्मों के लोगों को, सभी जातियों के लोगों को, सबको एक समान ट्रीट करें। और ऐसी पुलिस होनी चाहिए जिसके पास लोग जाने से डरे ना। आज के समय में देखो थाने में क्या सिचुएशन होती है, बहुत से लोग तो पुलिस स्टेशन में जाने से डरते हैं कि कहीं हमें ही मार पीट दिया जाए, हमसे ही रिश्वत की डिमांड ना कर ली जाए। इसके साथ साथ पुलिस की जो एफिशिएंसी है वो भी इंक्रीज करने की आवश्यकता है। महिलाओं के अगेंस्ट जो हमारे देश में क्राइम होता है वो भी अभी काफ़ी ज़्यादा होता है। कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि बाकी देशों की अपेक्षा हमारे देश में महिलाओं के अगेंस्ट क्राइम कम है। देखो हमारे देश में अंडर रिपोर्टिंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब क्राइम हो जाता है लेकिन पुलिस के पास उसकी एफआईआर नहीं दर्ज करवाई जाती। पॉपुलर बिलीफ तो देखो यही है कि इंडिया भी, इंडिया अभी भी महिलाओं के लिए सेफ नहीं है। 2012 में निर्भया केस हुआ था, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल नहीं है, न जाने कितने रेप के केसेस सामने आते हैं। ये ना सिर्फ एक स्टेट की पुलिस के लिए बल्कि पूरे देश की पुलिस के लिए ये धब्बा के समान होते हैं, कलंक के समान होते हैं। दिक्कत देखो ये भी है ना, जो सीनियर लेवल पे अच्छी अच्छी पोस्ट है ना, वो स्किल के आधार पर मिलने चाहिए, किस ऑफिसर में कितनी स्किल है, कितने अच्छी लीडरशिप क्वालिटी है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। किस ऑफिसर के कितने अच्छे लिंक है पॉलिटिशियंस के साथ, कौन सा ऑफिसर कितनी रिश्वत दे सकता है, उस आधार पर यह तय होता है कौन सा ऑफिसर कौन सी पोस्ट पर रहेगा। अच्छी बात देखो ये है, अब सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट के डीजीपी के लिए डीजीपी कौन बनेगा इसके लिए क्राइटेरिया ड्रा कर दिया है। यूपीएससी, यूपीएससी तीन ऑफिसर्स का एक पैनल भेजती है स्टेट गवर्नमेंट के पास और स्टेट गवर्नमेंट उन तीन में से एक नाम सिलेक्ट करती है। लास्ट में कंक्लूजन में ये कहा जाता है, हमें देखो ऑनेस्ट और हार्डवर्किंग ऑफिसर्स की आवश्यकता है टॉप पर, जो रिस्पॉन्सिव हों, जो रिस्पेक्टेड हों, ऐसा नहीं कि लोग उनसे डरें। लेकिन हमें ये इंट्रोस्पेक्ट करने की आवश्यकता है आखिरकार ऐसे ऑफिसर्स जिनका एजुकेशनल रिकॉर्ड अच्छा होता है, जो आईआईटी आईआईएम से भी कई बार पास आउट होते हैं, लेकिन आईआईटी आईआईएम मैटर नहीं करता है, जो मिडिल क्लास से होते हैं, शुरुआत में ज़मीन से जुड़े हुए होते हैं, अच्छी वैल्यूज़ वाले होते हैं, वो अपने पाथ से आखिरकार क्यों डेविएट हो जाते हैं, ये हमें इंट्रोस्पेक्ट करने की आवश्यकता है, ऐसा राइटर क्वेश्चन रेज करते हैं।
आप सोच के देखिए क्यों हो जाते हैं, क्यों ऐसा होता है कि कुछ लोग अपनी सक्सेस को नहीं एब्जॉर्ब कर पाते। थोड़ा सा लाइफ में हासिल किया तो एलिटनेस आ गई, इंसान को इंसान समझना बंद कर दिया, सीधे मुंह बात करना बंद कर दिया, पैसे प्रायोरिटी हो गए, एम्पथी सिंपथी सब कुछ खत्म हो गया। ऐसा आखिरकार क्यों हो जाता है? आप सोचिएगा आखिरकार ऐसा क्यों होता है। जब आप रीजंस फाइंड आउट करोगे ना तो आपके साथ ऐसा नहीं होगा, आप हमेशा ग्राउंड से जुड़े रहोगे, आपकी ये वैल्यूज कभी खत्म नहीं होंगी। तो ये हमने पूरा डिस्कस किए तीन आर्टिकल्स। आज के डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.